हलो एवरिवन मैं निल कुमार सिंग स्वालब करता हूँ आपका आपके यूटूब चैनल विश्वभारति क्लासेज में आज का यह जो वीडियो है इसमें पीपर वन से समंधित 40 क्रेस्टन है लेकिन इस कोशन को हम एक्स्प्लेइन नहीं करेंगे सिर्फ आपको आंसर आखे थे जिससे की पीपर वन का पूरा हंड़ेट कोशन का एक सेट त्यार हुआ था आने वाले दिन में उस प्रैटर्न पर हम कोशन आपके लिए लेकर के आते रहेंगे जो ना सिर्फ पीपर वन से समंधित होगा बलकि पेपर टू से भी समंधित होगा लेकिन फिलहाल आ प्रसासन अब बिश्क्रित छेत रहें क्योंकि प्रसासन का दर्शन जीवन के दर्शन के निकट पहुँच जाता है किसका कथन है यह लोग प्रसासन से समंधित कुश्चन है और इसका आंसर है प्रोफिसर डी मॉंक नमबर तीन नवीन लोग प्रसासन को सुरू करने का स्रे किसे जाता है आंसर है C ड्वाइट वाल्डो नमबर फोर मुहमद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एक्ता का दूद किस ने कहा था सही उत्तर है इसका सरोजनी नाइडू हिस्ट्री से एक कुश्चन था नमबर फाइब भावभूती की रचना मालती माध हो सैव धर्म के किस साखा के अध्यन के लिए महत्वपूर्ण है option जो है वो सैव धर्म के विभिन साखाओं से समन्दीत है और मालती माध हो जो पुस्तक है वो कापालिक सैव संप्रदाय या सैव धर्म से समन्दीत है उसके संदर में महत्वपूर्ण जानकारी प्रस्तूत करता है नमबर शिक्स प्राइस इंडेक्स रेसिडेक्स किस से समन्दीत है तो ये बिसिकली लैंड के बैल्यू से समन्दीत है तो option C इसका सही उत्तर होगा कि भूमी के मुल्ले से मतलब आवास ये भूमी के मुल्ले से किस समीती की सिफारिष पर SBI की अस्थापना की गए थी SBI की अस्थापना 1955 में होई है और गुरवाला समीती के रेकोमेंडेशन पर ये काम किया गया था नमबर आठ यदि किसी खिलाली को फीडे रैंक प्रदान किया गया है तो उसका मतलब उस खिलाली का समंद किस खेल से है सही उत्तर है इसका D सतरंज मतलब चेस से मतलब फीडे चेस से समंदी तो ये स्पोर्ट्स जो मिस्लेमियस का सेगमेंट है वहाँ से कुशन था अगस्त 1998 से काररत नियाम नेशनल इंस्टिट्यूट आफ एगरिकल्चरल मार्केटिंग ये अवस्तित है इसका सही उत्तर है जैपूर मतलब आप्शन B ये एगरिकल्चर से या जोगरफी से या एकोनोमिय से ये तीनों पेपर से समंदीत हो सकता है नमबर टेन देश्ट में पहली बार क्रिसी गन्ना किस वर्स की गई थी सही उत्तर है ए उनीशो सत्तर नमबर ग्यारा भारत एवं विश्व की समस्याओं के समाधान के लिए समाजवाद ही एक मात्र कुंजी है किसने कहा था आंसर है जैप्रकास नारायन तो ये बात कही थी जैप्रकास नारायन ने नमबर ट्विल्ब संपती के अधिकार को मुल अधिकार की स्रेणी में किस परधान मंत्री के समय में किस परधान मंत्री के समय समाध किया गया तो आपको पता है कि 44th amendment 1978 में हुआ था जनता पार्टी की सरकार थी और जनता पार्टी के परधान मंत्री थे मुरारजी देसाई तो इसका सही उत्तर हो जाएगा C मुरारजी देसाई नमबर 13 ब्यायकर expenditure tax को आयकर के बिकल्प के रूप में सुझाओ देने वाले अर्थ सास्तरी थे सही उत्तर है काल्डोर काल्डोर ने सिफाइश दिया था कि ब्यायकर को आयकर के बिकल्प के रूप में अपना है जा नमबर 14 डफ एंड फिल्प्स नाम की कंपनी किस चत से समंदी थे तो ये समंदी थे credit rating से 14 का अंसर होगा B credit rating नमबर 15 उमाजी नायक किस बिद्रोह से समंदी थे तो उमाजी नायक का समंद है अहोम बिद्रोह से वैसे अहोम बिद्रोह का मुख्यनिता गुमधर कुणर थे लेकिन उमाजी नायक भी उसी बिद्रोह से समंदी थे नमबर 16 किस वर संसद ने अस्प्रिष्चता अंटेचाबिलिटी अधिनियम को सुझित कर सिविल अधिकार संरक्षन अधिनियम प्रोटेक्शन ऑप सिविल राइट आग्ट के नाम से पारित किया आंसर है इसका C 1976 नेक्स्ट जिरोप्थाल्मिया किस विटामिन की कमी से होता है इसका सही उत्तर है जिरोप्थाल्मिया विटामिन ए की कमी से होती है मतलब ऑप्सन डी नमबर 18 इंग्लाइन का इप्सम स्टेडियम किस ख्यल से समंदित है सही उत्तर है घुड़दौर 18 का सही उत्तर है A नमबर 19 अखनूर पूल कि सराज्य याकेंसासित प्रवेश में है सही उत्तर आप सब जानते होंगे जम्मू कश्मीर से इसका सम्बंद है नमबर 20 भारत में अंतरिक चायोग स्पेस कमिशन आफ इंडिया के अस्थापना किस वर्स की गई थी अंसर 1972 ऐसा क्वेस्टन को बस एक नजर दोहरा लीजिए इसी उदेशे से ये वीडियो बनाया गया है प्रसिद करांतिकारी जो ब्रिटिस समराज जिवाद को जर्मन समराज जिवाद से बेहतर मानता था सही उत्तर है लाला हरदयाल मतलब आपसन डी ये ब्रिटिस समराज जिवाद को जर्मन समराज जिवाद से बेहतर मानते थे नमबर 22 यदि कोई सरकार निर्देशक तत्तों मतलब कि DPSP की उपेक्चा करती है तो उसे निस्सित ही इसके लिए मतदाताओं के समक्ष उत्तरदाई होना होगा किस ने कहा था तो सही उत्तर है डॉक्टर अम्बेड कर मतलब कि D 23 ये सब लोग जान रहे होंगे गोल किस खिलाड़े की आत्मकता है में दर्ध्यान चंद इसका सही उत्तर है नमबर 24 निमलिखित में से कौन सा सुक्ष मतत्त्व माइक्रो एलिमेंट्स नहीं है सही उत्तर है पोटास मतलब C 25 नमबर 25 रास्टिया आए के आकलन में मुल्ले हरास की गन्ना किस पर की जाती है तो मुल्ले हरास डेप्रेसेशन जो चार्ज किया आता है निस्तन इनिका में वो केवल C मतलब पुंजीगत बस्तूओं पर किया जाता है तो सही उत्तर है C 26 मुहमद अली जिन्या का बालकन प्लान समंदी था शही उत्तर है भारत भी भाजन से माउंट बेटन के टाइम में आया तो माउंट बेटन का बालकन प्लान पुछता हो या जिन्या का पुछता हो भारत भी भाजन से इसका समंद है तो D इसका आंसर होगा 27, Salt Peter किस धातू का आयस्क है आंसर है Calcium 28, Chlorophyll नमने में से किसी की लिखा गया है किसी की उपरस्तिती में बनता है बहुत आसान कोश्यन है आप सब को पता होगा आंसर है A, Magnesium 29, नमने लिखित में से किस राजिमें दच्छिन पस्षी मांसुन से वर्षा नहीं होती है निसे तोर पे आप इसको भी जान रहोंगे आंसर है इसका तमिलनाडू B 30, Kaldera भू आकरिती का निर्मान कैसे होता है तक Kaldera जो एक टोपोग्राफी है भू आकरिती है इसका निर्मान कैसे होता है तो सही उत्तर है ज्वाला मुखी उदगार से वोलकैनिक इरप्सन से Kaldera का निर्मान होता है 31, द्रवीड अस्थापत्य का जन्म दाता किस राजबंस को माना जाता है सही उत्तर है इसका B द्रवीड अस्थापत्य का जन्म हुआ पल्लवो काल में और अपने चरमोत कर्स पर पहुँचा ये चोल काल में तो B इसका सही उत्तर है नेक्स्ट कुशन देखिए निम्नांकित में से किस बैक्ति को पहली बार मंत्री मंडल अस्थर केबनेट राइंग का दर्जा दिया गया केबनेट मिस्टर नहीं उन्ही को ये दर्जा मिलेगा और पहला लोकसभा में भी पच्च के नेता जो थे OIB चवान थे 1977 में तो सही उत्तर है C नमबर 33 भारत की कौन सी योजना मुख्यता सोबियत मॉडल पर आधारित थी असान कोश्यन है बिलकुल ऑप्सन B द्वीतिये पंचवर्शिये योजना 34 स्टील में कार्बन की मातरा होती है मतलब कितनी होती है तो स्टील में कार्बन की मातरा होती है 0.1% से लेकर के 2% तक मतलब ऑप्सन A नमबर 35 अंतराजिये परिशद इंटर स्टेट काउंसिल के निर्मान का सुरूत है उप्सन के एक बार पढ़गे रहे है संसदिये कानून योजना या निती आयोक के सिफारिस संबैधानिक प्राउधान या मुख्य मंत्रियों के समिलन में स्विक्रित संकल्प सही उतर है समयधानिक प्राउधान क्योंकि बारत के समयधान के आर्टिकल 263 में इसके लिए प्राउधान है तुलबुल परियोजना का समंद किस नदी से है तुलबुल परियोजना का समंद है जहलम नदी से निमनलिखित में से कौन एक प्रारूप समीती के सदस नहीं थे आप सबको पता है कि प्रारूप समिती में साथ सज़स थे, अम बेड़ कर उसके अध्यास थे, इन में से कौन एक सज़स्य नहीं थे, बड़ी आसान है ये question, सचीदा नंसिनहा, इस सवाल का सही जवाब है, option D, 38, टिसको का नाम बदल कर किस वर्स, टाटा स्टील कर दिया गय टिसको का नाम बदल कर टाटा स्टील कप किया गया, तो 2005, इसका सही उत्तर B, 39, भारत के किस राजी में विधान सभा का एक सीट, धर्म के आधार पर आरक्षीत है, सही उत्तर है सिक्किम, और last question, निम्नांकित में से किसे समात्त किया जा सकता है, परंतु उसे भंग नहीं क किया जा सकता है, राज सभा, लोग सभा, विधान सभा या विधान परिशद, तो सही उत्तर है इसका विधान परिशद, राज सभा को समात्त नहीं किया जा सकता है, राज सभा को भंग भी नहीं किया सकता है, विधान सभा को भंग तो नहीं किया सकता है, परंतु उसको सम किया जा सकता है और ऐसा प्रोविजन भारत के समिधान के आर्टिकल 169 में है तो सही उतर था D बिधान परिशद तो ये 40 कुश्चन आपको एक नज़र डालने की जरुवत है ऐसे कुश्चन हम आपको और भी समय के साथ उपलद कराएंगे 17 मार्शी चुके एक्जाम है ये वाला ही उपियोगी सिध हो जाते हैं एक्स्वानेशन वाला कुश्चन हम आने वाले दिनों में वीडियो में ले करके आपके लिए आएंगे वीडियो पसंद आता हो तो अपने दोस्तों के साथ आवस्य सेयर कीजिए और देखते रहें धन्यवाद